COVID-19 की गिरफ्त में इस वक्त दुनिया है, भारतवर्ष इससे बचा नहीं है। अभी भारतवर्ष में नंबर्स जो है धीरे धीरे बढ़ने लगा है और लग रहा है इसकी फैलाव काफ़ी जगहों पे बढ़ चुका है। दुनिया में जिस तेज़ी से यह बढ़ रहा है उसको देखते हुए हमें नहीं लगता कि हिंदुस्तान, भारतवर्ष इससे छूट पाएगा। तो इस वक्त हमारे सामने जो चुनौतियां हैं वो क्या है? हमारे सामने तीन चुनौती है। एक तो है कि एपिडेमिक की चुनौती, किस तरह से हम जो लोग बीमार पड़ रहे हैं उसकी देखभाल करें और कैसे बीमारियों की संख्या कम करें। इसके लिए पहली बात तो यह है कि हमाजिक, हमारी सामाजिक दूरी, एक दूसरे से मिलना जुलना और जो अगर मिलते जुलते हैं उसका संख्या कम करने के बावजूद भी तो उससे हमें दूरी एक दूसरे से रखना पड़ेगा। एक साथ अगर, अगर आपको कहीं मिलना भी है तो एक न्यूनतम दूरी दोनों, दोनों के बीच में होनी चाहिए। तो इससे क्या होगा कि जिस संख्या से इस वक्त इन्फेक्शन बढ़ रहा है उसकी जगह पे जितने लोग इन्फेक्ट होंगे उसकी रफ्तार कम हो जाएगी। एक कम हो जाने से हमें उनको अस्पताल में जो बहुत ज़्यादा बीमार हो जाएंगे उनको देखभाल करने की संभावना बढ़ेगी और अस्पताल के ऊपर बोझ एक वक्त पे बहुत ज़्यादा ना होके वो लंबे अरसे तक उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर पाएंगे ताकि उनकी देखभाल सही तरीके से हो पाए। इसके साथ साथ हमें जो करना पड़ेगा, अस्पताल में डॉक्टर्स होने चाहिए, नर्सेस होने चाहिए, अस्पताल को जो चलाते हैं, जो सफाई करते हैं, जो खाना परोसते हैं, जो और सब काम करते हैं, पूरा सपोर्ट स्टाफ होनी चाहिए। उनकी देखभाल करने के लिए उनके पास आपकी जो प्रोटेक्टिव गियर होने चाहिए, कपड़े, मास्क, ग्लव्स, डिसइंफेक्ट करने के लिए सामग्री, ये सब होनी चाहिए। और इसका अगर हमारे पास नहीं होगा तो अस्पताल भी इस बीमारी के गिरफ्त में आ जाएगा और इसका मतलब वहाँ पर इलाज के जगह पर वहाँ से भी बीमारी फैलने लगेगा। इस वक्त जो कमज़ोरी है, इस जो लग रहा है कि हमारे पास सप्लाई चेन जिसे कहते हैं, जिसके ज़रिए इस प्रोटेक्टिव गियर जो चीज़ें चाहिए वो अस्पताल तक पहुंचाने की जो ज़रूरत है, लगता नहीं इस तो तौर पे हो पा रहा है, क्योंकि रेजिडेंट्स एसोसिएशन डॉक्टर्स की उन्होंने कहा है कि इसकी शॉर्टेज देखने को मिल रहा है दिल्ली अस्पतालों में, जो कि राजधानी है देश की।
तीसरी चुनौती दवाइयों की, क्या दवाई इस पे कामयाब हो सकती है? अभी तक तो लग रहा है कि क्लोरोक्वीन, हाइड्रोक्लोरोक्वीन, इन जो क्लोरोक्वीन फॉस्फेट ये और रेमडेसिविर करके एक दवाई है जो कि बहुत ही महंगी है, तो यहाँ पर बहुत कम लोगों की दी जा सकती है। इसका लगता है कुछ फ़ायदे इस बीमारी में हो रहा है, पर अगर ज़्यादा ज़्यादा सीवियर बीमारी हो जाता है, बहुत ज़्यादा बीमार लोग हो जाते हैं, तब उसको ऑक्सीजन सपोर्ट चाहिए, तो उसमें वेंटिलेटर्स चाहिए और और भी मशीनें चाहिए जिसके ज़रिए हम जिनको जिनका लंग फेल कर रहा है उसको हम सपोर्ट कर पाएंगे। और ये इंटेंसिव केयर में कितनी कैपेसिटी होगी वो देखनी पड़ेगी। हमारे पास इंटेंसिव केयर यूनिट्स में इस तरह के सपोर्ट स्ट्रक्चर बहुत बड़ा नहीं है, और अगर संख्या बढ़ती है जैसे इटली में बढ़ा है, तब लगता है कि अस्पताल इनको संभाल नहीं पाएंगी। ये हमारे लिए ख़तरा है। इसीलिए सोशल डिस्टेंसिंग, कर्फ्यू वगैरह की जो बात की जा रही है, इसकी अहमियत है और इसको हमें सचमुच पालन करना चाहिए, हाथ धोने चाहिए, जो जितने सारे चीज़ कही जा रही है उसकी ज़रूरत है इसको पालन करने की। नहीं तो इटली जैसे या वुहान शहर में जो पहले हुआ था उस तरह के परिस्थिति में सभी हम जा सकते। दूसरी बात यह है कि जितना बड़ा डिसलोकेशन है जनजीवन में, तो इसमें जो लोग रोज़मर्रे रोज़ दिहाड़ी करते हैं, रोज़ काम पे जाते हैं, उससे पैसा मिलता है, उससे खाना खरीद के खाते हैं, उनका क्या होगा कि जहाँ पर बड़े पैमाने पे लोगों में बेरोज़गारी है, मनरेगा से वो गुजर गुजारा करते हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क करते हैं, तो ये जो पूरा कैजुअल लेबर पे, कैजुअल मेहनत कशों के श्रम से जो पूरा हमारा समाज चलता, उसका क्या होगा अगर कोविड के लिए हम पूरा ही देश को बंद कर देते। तो इसीलिए केरल सरकार ने जो किया है और दूसरे दुनिया में दूसरी सरकार जो कर रही है, यह है कि उनको हर लोगों को, हर फैमिली को आपको भत्ता मिलना चाहिए ताकि इस वक्त वो अपना गुजारा कर पाए। ये बहुत बड़ी ज़रूरत है और इसको अगर हम नहीं करेंगे तो अब हमारे लिए एक बहुत बड़ा दूसरा प्रॉब्लम शुरू होगा कि लोग भुखमरी से मरेंगे, बेरोज़गार अगर होंगे तो घर में खाना नहीं होगा, तो ये जो है दूसरे बीमारियों की शिकार होने लगेंगे क्योंकि मैल न्यूट्रिशन होगा और भी चीज़ें होगा, तो इस ये भी एक बहुत बड़ा महामारी की तरह ही हमारे ऊपर आएगा। तो गरीबी ही जो है इस देश में वो भी एक हमारे लिए समस्या होगा कोविड के दौरान। ये कहना आसान है कि सब कुछ बंद कर दीजिए, पर बंद करने के बाद गुजारा कैसे होगा उसकी भी जिम्मेदारी सरकार के पास है। तीसरी बात जो मैं कहूँगा कि सरकार की और भी कुछ जिम्मेदारियां हैं जो मोदी सरकार ने अभी तक किया है, जो बातचीत कर रहे हैं, उसे कुछ चीज़ कतई सामने नहीं आ रही है कि सरकार क्या कर रही है। टेस्टिंग टेस्टिंग में डब्ल्यू एच ओ की डायरेक्टर जनरल ने बार बार कहा है कि टेस्टिंग सबसे ज़रूरत है इस वक्त, कि वाइड स्प्रेड टेस्टिंग करनी चाहिए। इसको पकड़ने के लिए कब कंटेनमेंट पे आपका कम्युनिटी स्प्रेड हो रहा है उनको तुरंत आइसोलेट करना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरह के चीज़ें कैसे हम करेंगे उसके लिए टेस्ट किट्स ज़रूरत है। अभी तक एक लाख टेस्ट किट्स हमारे पास रहे हैं, हमारा टेस्टिंग अभी दस बारह हज़ार ही अभी तक लग रहा है, है और बड़े पैमाने पे टेस्टिंग करने की अभी भी लगता नहीं कि हमारे पास सामर्थ्य है, मतलब टेस्ट किट्स की संख्या बढ़ाने की। तो अभी तक आई सी एम आर ने कहा है कि उनके पास एक लाख टेस्ट किट था और वो एक दस लाख टेस्ट किट बाहर से मंगवाएंगे। उसके बारे में सरकार की अभी भी कोई खास सफाई नहीं है, नहीं दिया है कि कहाँ है, सचमुच आ रहा है, क्या उसकी हालात है, क्योंकि बिना वाइड स्प्रेड टेस्टिंग इस वक्त हम इस निष्कर्ष पे नहीं पहुंच सकते हैं कहाँ पर बीमारी है, कहाँ पर नहीं है। हर देश पे इसकी चर्चा हो रही है, वेंटिलेटर्स कितना है, इंटेंसिव केयर यूनिट्स क्या है, अगर महामारी फैलता है शहरों में तो उसके लिए क्या प्रबंध किया जाएगा। अभी भी हवाई बातें चल रही है और जनता कर्फ्यू, लोगों की सामाजिक दूरी, ये जो लग रहा है कि हमने पूरा जिम्मेदारी जनता पर थोप दिया है और सरकार के पास कोई जिम्मेदारी है ही नहीं। तो इस पे जो वामपंथी पार्टियों ने भी अपील किया है कि मनरेगा का नाम संख्या बढ़ाई जाए, काम बढ़ाया जाए, लोगों की भत्ता मिले और जो अस्पताल सिस्टम को स्ट्रेंथन करे, इन सब चीज़ों की बहुत ज़रूरत है इस वक्त। और मुझे लगता है कि जब तक इन चीज़ों पे जोर नहीं दिया जाएगा, सिर्फ बातों से और इसकी पूरी इस क्या कहते हैं इस बीमारी की पूरी बोझ जनता पर डाल के इससे हम बच नहीं पाएंगे। और हम देख ही रहे हैं कि जिन पर यह जिम्मेदारी है देश चलाने की, उसमें कुछ तो लोग ऐसे हैं जो पार्टियाज में पार्टीज़ में जा रहे हैं बीमारी बीमार होने के बावजूद और इसको फैलाने में और भी मदद कर रहे हैं। इसीलिए ज़रूरत तो यह है कि लोग अपने जिम्मेदारीपन दिखाएं, पर उसके साथ साथ सरकार कदम ले इसकी कि हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर और आर्थिक व्यवस्था भी इसमें बरकरार रहे।